हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं N C L H E एवं OPERATOR के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट एक हज़ार क्वेश्चन का सीरीज चला रहे हैं, जिसमें से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके पेपर की दृष्टि से। अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। पहला क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? उत्तर है बोध गया में। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? उत्तर है स्वामी दयानंद ने। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? उत्तर है गुरुमुखी। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? उत्तर है कन्याकुमारी। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में किया जाता है? उत्तर है मधुमेह। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? उत्तर है असम। जो बिहू है असम राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? उत्तर विटामिन सी। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? उत्तर है विलियम बेंटिक। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? उत्तर है चीन। सबसे पहले कागज का आविष्कार जो है चीन देश में हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर की दृष्टि से। प्लीज़ चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि हम आपको एनसीएल में ही जो पूछे जाएंगे वही क्वेश्चन पढ़ाने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गौतम बुद्ध का बचपन का क्या नाम है? उत्तर सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? उत्तर है राष्ट्रपति। वर्तमान समय में जो भारत के राष्ट्रपति हैं वो रामनाथ कोविंद हैं। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? Vitamin A. जो रतौंधी होता है आपकी आंख में जो कमजोरी होता है किसकी वजह से होता है? विटामिन ए की कमी से। पोंगल किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? उत्तर है तमिलनाडु। जो पोंगल है ये किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? उत्तर है तमिलनाडु। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, गिद्धा और भाखड़ा किस राज्य के लोक नृत्य है? उत्तर पंजाब। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? उत्तर जॉन लोगी बेयर्ड ने। जो टेलीविजन है वो जॉन लोगी बेयर्ड ने इसका आविष्कार किया था। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? उत्तर रजिया सुल्तान। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर की दृष्टि से। लूसेंट आपको एक हज़ार क्वेश्चन हम इस वीडियो में कराएंगे, आपको एक हज़ार क्वेश्चन इस वीडियो में कराएंगे। अगर आपने ये वीडियो वॉच कर लिया तो आपको पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन लूसेंट से आने वाले हैं। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? उत्तर है गलफड़ों की सहायता से। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? उत्तर है भगत सिंह ने। जो इंकलाब जिंदाबाद का नारा है वो भगत सिंह ने दिया था।
जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ? उत्तर 1919 को अमृतसर, पंजाब में। जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है 1919 को अमृतसर, पंजाब में हुआ था। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? उत्तर है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। और किस सन में सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस छोड़ा था? उन्नीस सौ उनतालीस में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? उत्तर लाला लाजपत राय को। सैंडर्स की हत्या किसने की? उत्तर भगत सिंह ने। अठारह के विद्रोह में कौन अपना बलिदान सबसे पहले दिया? उत्तर है मंगल पांडे ने। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? उत्तर रजिया सुल्तान। भारत की जो पहली महिला राज्यपाल थी वो रजिया सुल्तान थी। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? उत्तर संतोष यादव। ब्राह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? उत्तर राजा राम मोहन राय। जो ब्राह्म समाज की स्थापना है राजा राम मोहन द्वारा किया गया है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या है? उत्तर है मूल शंकर। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? उत्तर है दयानंद सरस्वती ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? उत्तर है स्वामी विवेकानंद ने। वास्को डी गामा भारत कब आया था? 1948 को। वास्को डी गामा भारत कब आया था? उन्नीस ईस्वी को। वास्को डी गामा भारत उन्नीस ईस्वी को आया था। और वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का रहने वाला था। हवा महल कहाँ स्थित है? उत्तर जयपुर, राजस्थान में। हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर, राजस्थान में। सिख धर्म के संस्थापक किस गुरु को माना जाता है? उत्तर है गुरु नानक को। सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? उत्तर है बैसाखी। लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? उत्तर सरदार पटेल को। लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? उत्तर सरदार पटेल। सरदार जो पटेल है एक सौ बयासी मीटर की स्टेचू ऑफ यूनिटी जो है गुजरात में, वो सबसे बड़ी स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया गया है जो कि एक सौ बयासी मीटर की है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे ऊंची सरदार वल्लभ भाई पटेल की ऊंची मूर्ति है एक सौ बयासी मीटर, जो कि नर्मदा नदी के किनारे बनाया गया है। और कौन सी कंपनी बनाई है? एल एन टी कंपनी बनाई है। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है? उत्तर है विजय घाट। महाभारत के रचयिता कौन है? उत्तर है महर्षि वेद व्यास। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? उत्तर चाणक्य कौटिल्य ने। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? उत्तर है लाल बहादुर शास्त्री ने। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? उत्तर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
तिरालीस नंबर क्वेश्चन है, संविधान सभा का प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है आठ मई को। सूर्योदय के देश के नाम से कौन प्रसिद्ध है? उत्तर है जापान। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? उत्तर है आठ मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय जो महिला दिवस है आठ मार्च को मनाया जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? उत्तर है गोवा। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछे भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है वो है राजस्थान। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? उत्तर है केरल। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? 1911 में। दिल्ली जो भारत की राजधानी है 1911 में बनी। पहले जो था वो कोलकाता भारत की राजधानी था। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? उत्तर शुक्र। सबसे चमकीला ग्रह जो है वो शुक्र है। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? उत्तर है बाघ। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? मोर। भारत का राष्ट्रीय जल जीव कौन सा है? उत्तर है गंगा डॉल्फिन। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? उत्तर है आम। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? उत्तर है आम। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? उत्तर है कमल। भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? उत्तर है बरगद। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? उत्तर है हॉकी। हॉकी में स्वर्ण पदक आठ बार ओलंपिक भारत ने जीत चुका है। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तीन रेशियो दो। कितना होता है? तीन रेशियो दो। भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा? उत्तर है रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? उत्तर है वंदे मातरम। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? उत्तर है किसने लिखा है? उत्तर है बंकिम चंद्र चटर्जी ने भारत का राष्ट्रीय गीत लिखा है। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? उत्तर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। भारत का राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? उत्तर शक संबंध। राष्ट्रीय गान गाने की अवधि कितनी होती है? उत्तर बावन सेकेंड। और राष्ट्रीय गीत गाने की अवधि पैंसठ सेकेंड होती है। अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि हम आपको एनसीएल की रिवीजन पार्ट कराने जा रहे हैं, जो कि आपको पार्ट बाय पार्ट हर एक चीज़ का वीडियो मिलेगा। करंट अफेयर्स, ट्रैफिक रूल, सामान्य ज्ञान, diesel and petrol engine, Lucent, बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जो कि आपके लिए पेपर के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? उत्तर है हेनरी बेकरल ने। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? उत्तर है हृदय से। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? उत्तर पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। कार्बन का सर्वाधिक रूप, शुद्ध रूप कौन सा होता है? हीरा। और जो हीरा है मध्य प्रदेश के पन्ना शहर में पाया जाता है सबसे ज़्यादा। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? उत्तर है रांटजन ने। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? उत्तर है तांबा। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? उत्तर है गैलीलियो ने। जो दूरबीन का आविष्कार है गैलीलियो ने किया था। दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का नाम क्या है? उत्तर है राजघाट। भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? उत्तर है मुंबई से थाने तक। कहाँ? मुंबई से थाने तक और 35 किलोमीटर चलाई गई थी। भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई? उत्तर है कोलकाता में। और भारत में सबसे पहले जो रेल है वो अठारह सौ तिरपन में चलाया गया था। और कहाँ से कहाँ? मुंबई से कोलकाता तक 35 किलोमीटर तक। भारत में रेल आरंभ सन कब हुआ था? उत्तर है अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। भारत भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? उत्तर स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? राकेश शर्मा उन्नीस सौ चौरासी में। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? उत्तर सुचेता कृपलानी, जो भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी थी, जो कि उत्तर प्रदेश की थी। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? उत्तर भगवत दयाल शर्मा। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1945 को। 24 अक्टूबर 1945 को राष्ट्रीय संघ की स्थापना हुआ था। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर है न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? उत्तर है त्रिंगवेली। इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश सदस्य हैं? उत्तर एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य हैं? उत्तर है एक पंद्रह देश सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश अस्थायी सदस्य हैं? पाँच देश अस्थायी सदस्य हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का कहाँ स्थित है? The Hague Holland में। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? बान की मून। संयुक्त राष्ट्र सभा में भारत में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? उत्तर है अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि पूर्व प्रधानमंत्री थे बीजेपी पार्टी से। संयुक्त राष्ट्र संघ के परिषद में अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? उत्तर है दो वर्ष के लिए। संयुक्त राष्ट्र संघ के एक सौ तिरानवे देश सदस्य कौन बना? उत्तर है दक्षिण सूडान। किस विटामिन की कमी से खून का रुकावट बंद नहीं होता है? विटामिन के की कमी से। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रीय भाषा घोषित किया गया है? उत्तर है अनुच्छेद 343 को।
संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी की राष्ट्रीय भाषा घोषित किया गया? अनुच्छेद 343 को। ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन थे? उत्तर अभिनव बिंद्रा। ओलंपिक खेलों की आयोजना कितने वर्ष बाद होते हैं? उत्तर है पाँच, सॉरी चार वर्ष बाद होते हैं ओलंपिक खेल, हमेशा चार वर्ष बाद। जैसे कि अभी 2020 में होने वाला था ओलंपिक खेल, कोविड नाइन्टीन की वजह से अब 2021 में खेला जाएगा टोक्यो जापान में। सन 2016 में ओलंपिक खेल कहाँ खेले गए थे? उत्तर है रियो डी जेनेरो में। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है 10 दिसंबर को। हरियाणा कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? उत्तर है मुर्रा। प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर कहाँ स्थित है? उत्तर है गुड़गांव में। विशाल हरियाणा पार्टी की किसने बनाई थी? उत्तर है राव बीरेंद्र सिंह ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर दोस्तों चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि हम आपको 1000 क्वेश्चन के वीडियो एक वीडियो में हम आपको डिस्कस करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एनसीएल एग्जाम की दृष्टि से। 101 नंबर क्वेश्चन है, 100 नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। हरियाणा का क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है? उत्तर है चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? उत्तर है पंडित भगवत दयाल शर्मा। किस देश की स्थलीय सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? उत्तर है चीन। बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? उत्तर है तूफान का। भारत का मरुस्थल का क्या नाम है? उत्तर है थार। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? उत्तर है असम राज्य में। जो काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य है एक सिंह गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? उत्तर पश्चिम से पूर्व। जो पृथ्वी है वो अपनी धुरी घूमती है पश्चिम से पूर्व। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? उत्तर क्षिप्रा नदी। निम्न में से कौन सी बिज-, बिजली का धातु सबसे अधिक सुचालक है? उत्तर चांदी। निम्न में से कौन सी धातु बिजली का सबसे अधिक सुचालक है? उत्तर है चांदी। गोबर गैस में मुख्यतः रूप से क्या पाया जाता है? मीथेन। और मीथेन का जो फार्मूला होता है रासायनिक सी एच फोर होता है। स्वतंत्र मेरे जन्म सिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूँगा, यह कथन किसने कहा था? उत्तर है लोकमान्य तिलक ने। राज्यसभा के अस्थायी सदस्यों का चुनाव अवधि के लिए किया जाता है। उत्तर छः वर्ष के लिए। हिंदी का, हिंदी भाषा कौन सी है? उत्तर है देवनागरी। हिंदी भाषा जो है वो देवनागरी है। ये पिछले साल के क्वेश्चन में आया हुआ एनसीएल के एग्जाम में है। हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? उत्तर है दूध मेखला या मिल्की वे।
हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन था? उत्तर मार्तंड। तुलसी रामदास कृत रामदास मानस हिंदी भाषा की कौन सी बोली में लिखी गई है? अवधी भाषा में। तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा किस बोली में लिखी गई है? अवधी भाषा में लिखी गई है। हरियाणा के राज्य कवि कौन कहलाते हैं? उत्तर है उदय भानु हंस। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत अतः कब और कहाँ से हुए? एथेन यूनान से अठारह सौ छियानवे में। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत सबसे पहले अठारह सौ छियानवे में हुआ है। भारत ने किस खेल में ओलंपिक में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? उत्तर है हॉकी में। जो भारत का राष्ट्रीय खेल है वो है हॉकी। 120 नंबर क्वेश्चन है, भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहाँ और कब जीता? उत्तर 1980 मास्को में। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्ष बाद होता है? उत्तर चार वर्ष बाद होता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर लुसान, स्विट्जरलैंड में। सन 2012 में ओलंपिक खेल कहाँ होंगे? उत्तर है लंदन में। ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं? उत्तर है पाँच गोले होते हैं। जो पाँच गोले होते हैं ये अलग अलग कलर के होते हैं। एक ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन थे? उत्तर माइकल फेल्प्स। सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ होंगे? उत्तर टोक्यो, जापान में। पहले 2020 में खेले जाने वाला था, अब 2000 अब 21 में खेला जाएगा। कोविड 19 की वजह से अब 2021 में खेला जाएगा। और कहाँ पर खेला जाएगा? टोक्यो, जापान में ओलंपिक खेल 2021 में खेला जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना राय दें। सन 2012 के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाले साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? उत्तर है बैडमिंटन खेल से है। भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? उत्तर 1900 में। भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष में भाग लिया था? 1900 में भाग लिया था। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन थी? उत्तर कर्णम मल्लेश्वरी। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? उत्तर महर्षि दयानंद ने। महर्षि दयानंद ने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊँचा रहे ये नील आर्मस्ट्रांग से प्रसिद्ध है।
अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? उत्तर है राकेश शर्मा। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है? इसे कब छोड़ा गया? उत्तर है आर्यभट्ट 1975 में छोड़ा गया। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में महासचिव कौन है? बान की मून। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है 8 मार्च को। घेघा रोग किस कमी से होता है? उत्तर है आयोडीन की कमी से होता है। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? उत्तर है अग्नाशय। डूरंड कप का खेल किस खेल से संबंधित है? उत्तर है फुटबॉल। जो डूरंड कप होता है वो फुटबॉल कप से संबंधित है। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? उत्तर हीराकुंड बांध। भारत का सबसे बड़ा बांध है जो हीराकुंड बांध है। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितने भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है? बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। चीन की मुद्रा कौन सी है? उत्तर है युआन। रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है? हेनरी डुनांट। हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? उत्तर है एनीमिया। भारत की कोकिला कौन कहलाती है? उत्तर है सरोजिनी नायडू। जो भारत की कोकिला है वो सरोजिनी नायडू को कहते हैं। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवाई शुरू की थी? उत्तर है कुतुबुद्दीन ऐबक ने। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? उत्तर है मदन मोहन मालवीय। अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? उत्तर चाणक्य कौटिल्य। जो अर्थशास्त्र के नामक लेखक थे वो चाणक्य कौटिल्य थे। विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? उत्तर है कन्याकुमारी में। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर है काठमांडू, नेपाल में। और दक्षेस के कितने देश सदस्य हैं? उत्तर है आठ देश। भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। भारत के तट रेखा की लंबाई कितनी है? उत्तर है सात हजार पाँच सौ सोलह वर्ग किलोमीटर। विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? उत्तर है भारत में। जो अभ्रक का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है भारत में होता है। ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? शेरशाह सूरी ने। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? Beri beri. विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? Beri beri. विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। ये दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? Vitamin C. विटामिन सी दूध में क्यों नहीं होता है? क्योंकि विटामिन सी जो है वो खट्टापन होता है, आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और दूध में डालने से फट जाता है।
विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? उत्तर रिकेट्स। किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता है? विटामिन के। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? उत्तर है बांझपन। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? स्कर्बिक अम्ल। वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा होता है? विटामिन ए और ई। जो वसा होता है उसको फैट बोलते हैं इंग्लिश में। जो फैट होता है, फैट में घुलनशील विटामिन कौन सा होता है? ए और ई। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले चैनल को, क्योंकि हम एनसीएल को, एनसीएल में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं ताकि आपको एनसीएल में ज़रूर सिलेक्शन मिल सके। एक दो सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? उत्तर है N A C L, sodium chloride. जो साधारण नमक का रासायनिक सूत्र होता है एन ए सी एल होता है। हंसाने वाली गैस को रासायनिक नाम क्या है? उत्तर है nitrous oxide, N two O. N two O हंसाने वाली गैस है नाइट्रस ऑक्साइड। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate. पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? उत्तर है तांबा और जस्ता। कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? उत्तर विटामिन डी। नेत्रदान में नेत्र के किस भाग को दान किया जाता है? उत्तर कॉर्निया को। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? उत्तर विटामिन बी ट्वेल्व में। कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? उत्तर माइटोकॉन्ड्रिया को। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? उत्तर अस्थि मज्जा या बोन मैरो। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर 28 फरवरी को। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है वो 28 फरवरी को मनाया जाता है। ब्लड प्रेशर मापने की किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्फिग्नोमीटर। जो ब्लड प्रेशर है वो स्फिग्नोमीटर से हम मेजर करते हैं। कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? उत्तर है रोम, रीड ओनली मेमोरी। किस अधिवेशन में कांग्रेस उत्तरवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? उत्तर है 1907 के अधिवेशन में। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? उत्तर राज राजा प्रथम चोल ने। मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? अमरकोट के दुर्ग में। अमरकोट के दुर्ग में। वर्ष 2014 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित होगा? उत्तर है ब्राजील। वर्ष 2018 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित होगा? उत्तर है रूस। 2014 के कॉमनवेल्थ खेल कहाँ होंगे? उत्तर है ग्लासगो।
स्कॉटलैंड में। वर्ष 2015 का क्रिकेट विश्व कप कहाँ आयोजित होगा? उत्तर न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? उत्तर लोकसभा अध्यक्ष। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन है? उत्तर है गणेश वासुदेव मावलंकर। भारत संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर की विशेष दर्जा प्रताप प्राप्त है? उत्तर है 370। पहले जम्मू कश्मीर राज्य था, अब उसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है और जम्मू कश्मीर को 370 धारा हटा के दो केंद्र शासित में प्रदेश में बांट दिया गया है, पहला लद्दाख और दूसरा जम्मू कश्मीर। और जो लेह जिला है ये भारत का सबसे बड़ा जिला है, सबसे बड़ा जिला है और 5 अगस्त को जो है 370 हटाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर की दृष्टि से। प्लीज़ चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर ले। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? उत्तर लोकसभा अध्यक्ष। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? उत्तर एशिया। हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा है? उत्तर है मूसी नदी। जो हैदराबाद है मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक किस देश में होता है? मैक्सिको में। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक मैक्सिको देश में होता है। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? उत्तर वेटिकन सिटी। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर। जो स्वेज नहर है वो किन दो महासागरों को जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर को। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? प्रशांत महासागर और उत्तरी अंटार्कटिका महासागर। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछता है कि सबसे बड़ा महासागर कौन सा है तो प्रशांत महासागर, और सबसे गहरा महासागर कौन सा है तो प्रशांत महासागर ही है। भारत के राष्ट्र भारत के संघीय क्षेत्र दादर और नागर हवेली की राजधानी कौन सी है? उत्तर सिलवासा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? उत्तर है राजस्थान। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य जो है वो है गोवा। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है वो है उत्तर प्रदेश। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य जो है वो है सिक्किम। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। फूलों की घाटी किसे कहते हैं? उत्तर है उत्तराखंड को फूलों की घाटी कहा जाता है। वर्ष 2011 में नवीनतम राष्ट्रीय दक्षिण सूडान की राजधानी कौन सी थी? उत्तर जुबा। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन कहलाता है? उत्तर प्रधानमंत्री। जो प्रधानमंत्री हैं ये वर्तमान समय में श्री नरेंद्र मोदी हैं और इस योजना आयोग भी उन्हें कहा जाता है।
आईने अकबरी का लेखक किसने लिखा? उत्तर अबुल फजल ने। होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? उत्तर टेनिस। देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? उत्तर चितरंजन दास। देशबंधु के नाम से चितरंजन दास को जाने जाते हैं। अशोक चक्र में कितनी तिलियां होती हैं? उत्तर है चौबीस तिलियां होती है अशोक चक्र में। भारत में सबसे पहले फिल्म कौन सी बनी? उत्तर है राजा हरिश्चंद्र ने। अब बोलती फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टीपिज हड्डी हड्डी जो कि कान में पाई जाती है। और दोस्तों अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा है टोटल दोनों कान में कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? छह हड्डियां पाई जाती हैं, एक एक कान में तीन हड्डियां और एक कान में तीन हड्डियां। और सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? स्टीपिज हड्डी जो कि कान में पाई जाती है। और सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? जो कि फीमर जांघ में पाई जाती है, सबसे बड़ी हड्डी होती है। मानव शरीर में कौन कितनी पेशियां होती हैं? तीन सौ उनतालीस पेशियां होती हैं। लाल रक्त कणिकाओं आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? उत्तर है 320 दिन जीवन काल। अगर डब्ल्यूबीसी का पूछता है आपका तो वो दो से तीन दिन होता है उसका जीवन काल। जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ते का परत चढ़ाने की क्रिया क्या कहलाती है? जस्तीकरण या गैल्वेनीकरण, जो कि जिंक से, जिंक के मेटल से उसे गैल्वेनीकरण किया जाता है। मानव शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि कौन सा है? उत्तर है यकृत, जिसे लीवर भी कहा जाता है, जिगर भी कहा जाता है। भारत का सब भारत का प्रथम तेल संशोधन यंत्र कहाँ स्थित है? उत्तर डिगबोई, असम में। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? विज्ञान के क्षेत्र में। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? कुल, कुली कुतुबुद्दीन कुतुबुद शाह ने, कुलू कुली कुतुबुद शाह ने करवाया था हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण। कांग्रेस द्वारा पूर्व स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहाँ पारित किया गया? सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? उत्तर है दूध उत्पादन से। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कहाँ है? उत्तर है फेरी क्वीन। भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई? चीनी आक्रमण के समय 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन था? आंध्र प्रदेश। भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक काशिक, जो कि 712 ईस्वी में भारत पर हमला किया था। सेल्फ्यूरिक का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था वो कौन था? उत्तर मैगस्थनीज।
श्रीलंका का पुराना नाम क्या था? सीलोन। विटामिन की खोज किसने की थी? उत्तर है फंक ने। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु होती है? आयरन, क्रोमियम और निकिल की। कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? उत्तर कॉपर और टीन की। जो कांसा है वो किसकी मिश्र धातु होती है? कॉपर और टीन की होती है। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संशोधित किया था? उत्तर है अठारह सौ तिरानवे में। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? उत्तर है तेरह अप्रैल 1919 को। तेरह अप्रैल 1919 को अमृतसर पंजाब में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? इक्कीस जून को। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, क्योंकि हम आपको लूसेंट एक हज़ार क्वेश्चन आपको पार्ट बाय पार्ट वीडियो में कराएँगे। आज हम 300 क्वेश्चन की सीरीज पहला पार्ट है जो कि 300 क्वेश्चन कराएँगे। फिर इसके बाद आपको चार वीडियो आएँगे जिसमें से आपको 300 क्वेश्चन, लगभग 1200 क्वेश्चन आपको कंप्लीटेड मिलेंगे, जो कि जनरल लूसेंट से होंगे और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम की दृष्टि से। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया? उत्तर सारनाथ में। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ ने। साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज से किस नेता की मृत्यु हो गई? लाला लाजपत ला, लाला लाजपत राय को लाठीचार्ज से उनकी मृत्यु हो गई। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? उत्तर सिद्धार्थ को। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ को कहा जाता है? ऋग्वेद को। जो गायत्री मंत्र है उसे ऋग्वेद को कहा जाता है। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतम किस अंग में संपन्न होती है? उत्तर छोटी आंत में। अनुवांशिकता के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? उत्तर है ग्रा ग्रेगर मेंडल ने। मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु को प्रयोग में लाया गया और किससे बनाया गया? उत्तर है तांबा। बाल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? उत्तर है पृष्ठ तनाव। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेशम के कीड़े किस वृक्ष को कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? उत्तर सहतूत। राजस्थान में खेतड़ी किस किससे प्रसिद्ध है? उत्तर तांबे की खान में। अगर प्लीज़ चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर ले। पार्ट टू हम जल्दी अपलोड करने वाले हैं। 300 क्वेश्चन पहला पार्ट था जिसमें 300 क्वेश्चन हमने डिस्कस किया। आपकी एनसीएल की दृष्टि से अगर ये क्वेश्चन ये वीडियो देख लेते हैं पार्ट बाय पार्ट तो आपकी बहुत ही हेल्पफुल होगी आपके एग्जाम में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।